बात करते हैं sarson दाना की। इस साल गेहूं, कपास और सोयाबीन की खेती करने वाले किसान फायदे में हैं। बता दें उन्हें इस फसल का न्यूनतम समर्थन मूल्य से अधिक दाम मिल रहा है। इस मामले में sarson उत्पादक किसान भी पीछे नहीं है। खेतों से sarson बाहर निकालने का काम भी अभी खत्म नहीं हुआ है, फिर भी इसका रेट MSP से ऊपर है, वो भी 2100 रुपये प्रति क्विंटल तक है। ये देश के सबसे बड़े sarson उत्पादक प्रदेश राजस्थान का दाम है, जहां पर अधिकतम दाम 7150 रुपये प्रति क्विंटल तक पहुंच गया है, जबकि sarson का MSP 5050 रुपये प्रति क्विंटल निर्धारित किया गया है। sarson का दाम न्यूनतम समर्थन मूल्य से 6711 रुपये प्रति क्विंटल तक चल रहा है। साथ ही सोयाबीन के बाद दूसरी सबसे बड़ी महत्वपूर्ण तिलहन फसल sarson ही है, जिसका खाद्य तेलों के योगदान में लगभग 28% है। खाद्य तेलों की अंतर्राष्ट्रीय स्थितियां sarson के दाम को मजबूती दे रही हैं। साथ ही बता दें आपको, रूस यूक्रेन युद्ध के कारण इस वक्त सूरजमुखी के तेल का आयात बहुत कम हो गया है। इसका दबाव पाम तेल पर दिखाई दे रहा है। उधर दुनिया के सबसे बड़े पाम oil उत्पादक देश इंडोनेशिया ने export पर रोक लगा दी है, जबकि हम बता दें कि कच्चा पाम oil यही से सबसे अधिक मंगाते हैं। export बंद होने से अपने यहाँ दाम का दबाव भी बढ़ गया है। उधर अर्जेंटीना में सोयाबीन का उत्पादन घटने की उम्मीद है। ऐसे में sarson की फसल इतरा रही है। बता दें आपको, sarson की खेती करने वाले किसान उम्मीद कर रहे हैं कि इस साल दाम MSP से लगभग डबल उन्हें मिलेगा। वहीं भारत खाद्य तेलों के मामले में इंडोनेशिया, मलेशिया, रूस और यूक्रेन जैसे देशों पर निर्भर है। हर साल करीब 70,000 करोड़ रुपए का खाद्य तेल वहां से आयात करते हैं। देश में जो खाद्य तेलों की मांग है उसे पूरा करने में घरेलू उत्पादन असमर्थ है। साथ ही खाद्य तेलों की घरेलू मांग लगभग 250 लाख टन है, जबकि औसत उत्पादन महज 112 लाख टन ही है। वहीं मांग और आपूर्ति में करीब 56% का अंतर है, इसलिए sarson के रेट में तेजी बनी रहेगी। कोविड काल के बाद रिफाइंड के मुकाबले लोगों में sarson का तेल खाने की जो प्रवृत्ति है वो बढ़ी है। बता दें वहीं केंद्र सरकार के अनुमान के मुताबिक इस साल 115 लाख टन sarson उत्पादन का अनुमान है। साल 2021 में सिर्फ 102.10 लाख टन ही उत्पादन हुआ था। वहीं खाद्य तेल व्यापारी महासंघ ने 125 लाख टन तक का production का अनुमान लगाया है, क्योंकि बुआई के रकबे में करीब 19 लाख हेक्टेयर की वृद्धि हुई। वहीं पे रूस यूक्रेन युद्ध और इंडोनेशिया द्वारा export बैन करने की वजह से sarson किसान उम्मीद कर रहे हैं कि उन्हें अच्छा दाम sarson का मिलेगा। तो बड़ी खबर में आज बस इतना ही, लेकिन और बड़ी अहम अपडेट्स के लिए आप बने रहिए मार्केट टाइम्स टीवी के साथ। मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।